तो टिहरी लोकसभा सीट से संजय कुंडलिया निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं। सीए का प्रोफेशन छोड़कर आए संजय कुंडलिया से बात की Indiavoice संवाददाता अभय कैंतुरा ने। क्या कुछ कहा गया संजय की तरफ से इस दौरान इस खास बातचीत में, देखिए।
व्यक्ति हैं हमारे साथ सीए संजय कुंडलिया जी, उनसे जानते हैं क्या कुछ वजह है। कुंडलिया जी, Indiavoice पर आपका स्वागत है। चुनाव लड़ने के रीजन क्या मानते हैं? क्योंकि सर सीए एक अच्छा प्रोफेशन है, बहुत सारे लोग आपसे मिलते होंगे, क्योंकि इसे कहते हैं टॉप मोस्ट नौकरी में कहते हैं। आखिर राजनीति लड़ने, राजनीति में आने का फैसला क्यों किया सर?
देखिए, ये बहुत दिनों से मन के अंदर चल रहा था और अगर हम लोग भारत भारत के बारे में बात ना करें और सिर्फ Uttarakhand के बारे में बात करें तो Uttarakhand के लोगों को 2000 से Uttarakhand बनने के बाद छला गया। मतलब सीधा सा कहें कि छला गया। बड़ी बड़ी पार्टियों, राष्ट्रीय पार्टियों ने आके यहाँ छोटे छोटे दलों को रेगुलर बेसिस पे खत्म करते रहे और उनको यहाँ छलते रहे। गलत वादों से, कभी गलत उससे, कभी इन लोगों ने यहाँ राजधानी का मुद्दा यहाँ नहीं करना, वहाँ नहीं करना, इस टाइप से करके। तो जब आक्रोश इतना है, और मैं आपको एक चीज और बता दूं कि यह आक्रोश हमारे अंदर नहीं है, यह आक्रोश एक एक आदमी के अंदर है जो कि इस बार चुनाव में निकल कर आएगा।
सर क्या लगता है जनता को क्या मैसेज देना चाहिए? क्योंकि सियासी दल बहुत सारी यहाँ पे वायदे कर रहे हैं, उनके साथ धन बल है, जनता का बल है, या कह सकते हैं उनके कार्यकर्ताओं की एक लंबी फौज है। आप किस रूप में जनता को कन्विंस करेंगे कि परिवर्तन हो, आपके साथ जुड़ सके?
देखिए, हमारा एक बहुत जबरदस्त नारा है और जिसको हम आगे चल के पूरे नारे के रूप में ही प्रचारित करने जा रहे हैं। हमारा मानना है कि Uttarakhand प्रगतिशील पार्टी के उम्मीदवारों को, जिनका चुनाव चिन्ह टेलीविजन है, उनको अगर वोट देना हो तो हक से दें, नहीं तो हमें बख्श दें। वोटों की भीख नहीं मांग पाएंगे, अपने बच्चों को फौजी सेना की तरह निडर बनाएंगे। चलिए वोट के माध्यम से बताइए, जितने वादे हुए बाद में बोले गए जुमले, हमने तो जुमले बोल दिए, तो ये तो चुनावी जुमले होता है, this is not the correct answer. आप ऐसे कैसे कह सकते हैं? अभी हमारा घोषणा पत्र तैयार हो रहा है, अगले हफ्ते हमारा घोषणा पत्र तैयार होगा और आप मान के चलिए वही बातें उस घोषणा पत्र में होंगी जो करी जाएंगी और वो मान के चलिए वो हकीकत होगा, वो बनेगा और Uttarakhand में एक नई क्रांति आएगी और Uttarakhand प्रगतिशील पार्टी यहां से एक नई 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 राजनीति को पैदा करेगी और इसमें हमारे पूरा विश्वास है।
कैमरामैन अभिलाष गैरोला के साथ अभय कैंतुरा, Indiavoice, देहरादून।